राष्ट सरप्रथम की बात कारिक्रम में आप सभी राष्टवासियों का हारदि स्वागत है दिल्ली की सिक्षा मंत्री अतिशी ने राणा प्रताब भाग में दिल्ली सरकार की नए डॉक्टर बियारम बेट कर स्कूल ऑफ स्पेशलाइस्ट एक्सिलेंस का उपघाटन किया कारिक्रम को संबोधित करते हुए सिक्षा मंत्री ने कहा कि आज ना सरफ दिल्ली में बल्की पूरे देश में लाखो करोडों बच्चों को जो एक आम परिवार से आते हैं उनको उम्मीद मिली है और यह उम्मीद दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल और दिल्ली के पूर्व सिक्षा मंत्री मनीशी शोधिया ने दी है आप मंत्री ने कहा कि यह स्कूल दिल्ली के सबसे शांदार प्राइवेट स्कूलों से भी बहतर बनाया गया है अब इस नए स्कूल आफ स्पेशलाइस्ट एक्सिलेंस में गरीब से गरीब परिवार का बच्चा भी तरक्की की नई उचाईया जूकर अपने सपने साकार करेगा इलाके के लोग और यहां पर बैठे सभी बच्चों को मेरा नमश्कार और आप सब को बहुत-बहुत बढ़ाई बहुत-बहुत मुबारक वाद आज इतने शांदार स्कूल का हम यहां पर उद्गाटन कर रहे हैं इतना शांदार स्कूल कोई प्रायवेट स्कूल भी नहीं होगा जितना आज इस देश में जहां पर हम रहते हैं एक तरह से पिछले आठ साल में अर्विं केजरिवाल जी की सरकार बनने से पहले ना सिर्व दिल्ली में बलकि पूरी देश में सरकारी स्कूलों को लेके एक मान्यता थी ऐसा माना जाता था कि जिसके पास भी कुछ पैसे हैं वो अपने बच्चों को एक प्राइवेट स्कूल में भेजेगा उस private school में पढ़ने के बाद शिक्षा लेने के बाद जो private school की महंगी फीस दे सकता है उसके बच्चों को तो अच्छी शिक्षा मिलेगी वो वहां से एक अच्छी college में जाएंगे उसके बाद एक अच्छी नौकरी करेंगे लेकिन जो एक गरीब परिवार है उसको मजबूरी म अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में भेजना पड़ेगा आंकड़े ये दिखाते हैं कि अगर कोई बच्चा सरकारी स्कूल में एडमिशन लेता है तो 50% से जादा चांस है कि वो बारवी तक भी अपनी स्कूल की पढ़ाई खतम नहीं कर पाएगा अगर पढ़ाई खतम भ हर प्रकार के काम करने हैं लेकिन ये नौकरी करना किसी बच्चे की मजबूरी नहीं होनी चाहिए ये हम सब के लिए इस देश के लिए जरूरी है और यही हमारे देश की सच्चाई थी कि अगर कोई बच्चा गरीब परिवार में पैदा होता था तो शायद उसको आगे जा है कि ना सिर्फ हम सपने देख सकते हैं बल्कि हमारे सपने सच भी हो सकते हैं और ये उमीद दिली के मुख्यमंत्री अर्विंद के जरिवाल जी ने और दिली के शिक्षा करांती के जनक मनीश सिसोधिया जी ने दी है कि आज ए गरीब परिवार का बच्चा भी सोचता है कि मैं आयाइटी में अडिमिशन ले सकता हूं मैं मेडिकल कॉलेज में अडिमिशन ले सकता हूं मैं इस देश की सबसे बड़ी-बड़ी उनिवर्स्टियों में अडिमिशन ले सकता हूं मैं अपना बिजनस सेट अप कर सकता हूं आज इस देश का इस शेहर का एक आम बच्च नासिर सपने देख सकता है, उन सपनों को साकार भी कर सकता है, यह है दिल्ली की शिक्षा करांती, हर साल दिल्ली के सरकारी स्कूलों से, एक हजार से जादा बच्चे, आयाइटी जेई का एक्जाम क्लियर करके, नीट का एक्जाम क्लियर करके, देश के सबसे बड़े बड़े engineering colleges and medical colleges में admission लेते हैं आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों में जो business blasters program चलता है वहां से निकल कर बच्चे अपने businesses set up कर रहे हैं independent investors उनमें लाखों रुपे का investment कर रहे हैं आज दिल्ली में रहने वाले माता पिता ये सोचते हैं कि हम private school से निकाल कर अपने बच्चों का दिल्ली के सरकारी स्कूलों में एडमिशन करवा सकते हैं ये है दिल्ली की शिक्षा करांती और जब आप ऐसे शांदार स्कूल बिल्डिंग के अंदर जाए तो मुझे लगता है कि स्कूल में पढ़ने वाले हर बच्चे का इस स्कूल में पढ़ने वाले हर बच्चे के माता-पिता का इस इलाके के सारे लोगों का कॉलर गर्व से उंचा हो जाएगा कि ये है दिल्ली का सरकारी स्कूल मुझे लगता है कि इतना शांदार स्कूल जो ये है ये दिल्ली के बड़े-बड़े प्राइवेट स्कूलों को पीछे छोड़ देगा और मुझे इस बात का भी भरोसा है कि जो बच्चे यहां पे डॉक्टर बियार अमेड़कर स्कूल अस्पेशलाइज़ एक्सिलेंस में पढ़ेंगे वो ना सिर्फ अपने परिवार का ना सिर्फ इस इलाके का बलकि इस देश का नाम रोशन करेंगे मुझे इस बात का पूरा यह किए आज हम इस कार्च किरम में आप से बिदा लेते हैं आप अर्खवरों के लिए बने रहें राश्टर पर्थम बंदे मातराम जाग उठा है भारत